उमर में बाली भोली बाली शेल की जोली हूँ अज भीम राज के बेटी मैं तो जै भीम वाली हूँ आजी भीम राज की बेटी मैं तो जैभिम वाली हूँ ने उन्हें अपरोच किया कि हमारे साथ आप जुड़े मगर बाबा साहब ने उस धर्म को अपनाया जो मानवता की बात करता था व्याग्यानिक्ता की बात करता था समता और समानता की बात करता था नकेवल बाबा साहब बलकी चक्रवरतिन अशोक समराट ने भी इस धर्म को प्रचार प्रसार खूब देश विदेश में किया और आज इसी दिन पर यहां मैं मौजूद हूँ बुलन शहर के शिवाली में जहाँ एक उत्सव कायोजन किया गया एक कारिक्रम हो रहा और मेरे साथ गाई का मौजूद है सबसे पहले आपका बहुत-बहुत स्वागत है बौध मित्रा जी मेरे साथ मौजूद है आज के दिन को आप कैसे देखती है शुरुआत में इसी चीज़ से करना चाहूँगी पहले तो सभी को जैभी मनमबुधाए मैं इस दिन को इस तरह से देखती हूँ क्योंकि मेरे जो वैल्यूज हमारे हमें जो वैल्यूज मिले हैं वो सिर्फ मेरे ही नहीं है मेरे दादा जी और मेरे नाना जी के थ्रू मिले है मेरे नाना जी होश्यार सिंग असोक जी जो की नवीनगर के हैं बुलैंशार के उन्होंने बहुत समासेवी रहे हैं बहुत समासेवा किया और मेरे दादा जी जोनोंने अब तक की 30 किताबे लिख चुके हैं धंपाद भी उन्होंने लिखा है उनका हिंदी अनावरन उन्होंने किया है और रहे मेरे फादर-in-law वो भी ब्रिशलाल गौतम जी बहुत अच्छा लेखन करते हैं और गायक हैं तो जो values हमें मिली हैं बहुत धरम की वो हमें अपनारी विरासत से मिली है हम कह सकते हैं कि हमारी अपनी नहीं है और जैसा कि अब सभी जानते हैं आज का इस दिन को हम पर्व की तरह मनाते हैं बाबा साहब जी ने अपने 3.65 लेक्स समर्थकों के साथ आज बहुत धम की दिक्षा लीती तो यह हमारे लिए बहुत गर्व की बात है उनके साथ बिल्कुल और यह बहुत ही खुशी की बात है जैसे कि पुझे बंते जी ने भी कहा कि हमें सिर्फ बात बनना नहीं है हमें अपनी सर्टिफिकेट्स में भी लिखवाना है और जो की हम लिखवा चुके हैं अभी लास्ट मन्त में हम लोग ने अपना बात धर्म में लिखवा लिया है पहले हमारा कुछ और ता जोसे गुनोंने बोला कि कास्टिजम को अटाना है तो हम अटा चुके हैं और रियल में हम लोग एज असर्टिफिकेट में भी हम बौध हो चुके हैं आप कहरें कि सर्टिफिकेट में भी बहुत हो चुके हैं अभी तक देखा जाता था कि हम दिक्षा तुले लेते लेकिन बहुत धर्म को समझ नहीं पाते थे मैं चाहूंगे आप अपने गीतों के माध्यम से जनता को जागरुक करने का काम करें बाबा साहब जी के लिए जो बताया है कि मानव एक साथ रहना चाहिए मानव मानव समान है बगवान भुजी का तो एक लाइन गाऊंगी आओ चलो सब मिल करके कुछ ऐसा एक काम करें पड़ लिख करके इस जीवन को मानव ता के नाम करें मानव मानव समान हम सब को ये बगवान भुजी ने कौतम भुजी ने सिखाया है बहुत ही मधुरवाणी है आपकी और आपने एक मैसेज देने की कोशिश की मैं आपसे आपकी जर्नी जाना चाहूँगी साथी साथी जाना चाहूँगी कि कहां से आपको प्रेणना मिली कि आप बुद्धिस्म पर गाने बनाएं और लोगों को जागरुक करने का काम करें वैसे तो मेरे æपको आप दो की जागरुक मेरे मेरे अप तक की 30 किताबव года गते हैं जगा जगा पर उनकी हिवानिया उनकी हिवाते सुन सुनके हमें भी जागरुकता में लिए तो इसी वज़े से हमने शोचा कि संगीत से लोग ज़्यादा जागरुक होते हैं हम भी जब दिन भर वोर हो जाते हैं तो गाने सुनने लगते हैं थोड़ा से मूड रिफ्रेश हो जाता और उन्हीं गानों में अगर आपको धर्म की जागरुकता भी मिले तो वह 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 क्या चटकारे लग जाए मैं प्रणाम और एक चीज में बताना चाहूंगी मेरा एक इंग्लिश सॉंग भी रिलीज हुआ है जो मैंने ही लिखा है मैंने ही कंपोस किया है बाबा साब जी के उपर आप यूट्यूब पर देख सकते हैं सिंगर बुद्मित्रा के नाम से बुद्मित्रा जी को बहुत लोग जानते हैं गानों के माध्यम से जानते हैं मगर लोग ये भी जानना चाहते कि बुद्मित्रा जी का जीवन में परिवर्तन कैसे है उन्होंने बुद्ध धर्म को कब अपना है उन्हें कब ये लगा कि उन्हें भी बुद्ध धर्म को लेकिन उनकी दिक्षाएं देखी उनकी शिक्षाएं देखी तो हमें लगा कि बुद्धरम वाकई में अच्छा है जैसे महान व्यक्ति इंटेलेक्शल व्यक्ति बाबा सहब जी ने बुद्धरम अपनाया है सारे धर्मों का अध्यान करकर तो हम तो कुछ भी नहीं है और वा मुझे यह लगता है जहां तक कि मैंने बुद्धरम को पड़ा है और इसमें लिखा भी है कि बुद्धरम में मध्यमार अपनाया गया है कोई भी पूजा पाट नहीं है अपने मन को शुद्ध करना है पंच शील का पालन करना है इसमें यह नहीं का आप काफी सारे धर्मों में देखेंगे कि पूजा करनी है बली चड़ानी है हमारे धर्म में बुद्ध धम में क्या है ऐसा कुछ मी नहीं है आप पूजा मत कीजिए बिलकुल मत कीजिए लेकिन अपने जो पंच शील है वह आप उसके उसको अपनाईए आप जूट मत बोलिए चोरी मत कीजिए नि उन्होंने बाबा साहब को अप्रोच किया और कहा कि आप हमारा धर्म अपना है हम आपको अरेक्शन भी प्रदान करेंगे हर तरीके से जो है वो लोग चाहते थे कि बाबा साहब उनके धर्म को अपना है और फिर प्रचार प्रसार हो लेकिन बाबा साहब ने एक ऐसे धर्म को चुना जो सबसे अलग था और कहीं ना कहीं समराट अशोग के बाद वो धर्म जो है वो धीरे-धीरे नीचे के स्तर पर जा रहा था लोग उस धर्म को जान नहीं रहे थे बिल्कुल ये बाबा साब जी का ही योगदान है कारण है कि हम बुद्ध दम को फिर से जानने लगे हैं एक और गीत में चाहूंगे आफ सना देख एक मेरे पंजाबी सांग है मैं आपको बता दूं कि यह कह रही है कि मैं बेटी हूँ बाबा सहब की और जिसने भी ऐसी वैसी बात करने की कुशिश के गिंशकर दूंगी जिसमान करना है उसे ग्रहेन करना है उसके साथ मानव मानव एक समान Авही ऊथ अपने भी करम कांड हैं उससे दूर जाना है जैसे कि घूंगट हो गया पूजा हो गई पाठ हो गई आप अपने अंदर बदलाव लाइए अच्छे इंसान बन कर बस की ही में मैं अपनाना चाते हैं तो पूर्ण रूप से अपनाईए यही मेरा संदेश रहेगा जैबीम नमुपुता है आपके जीवन में क्या क्या परिवर्तन हुए बौद धर्म अपनाने के बाद साथिया आपका पहला जो गीत है बौद धर्म को लेकर वो कब आपने जो है लॉंच किया किस उम्र में लॉंच किया वो मैं बहुत चोटी थी मेरे दादा जी की एक बुक लॉंच हुई थी धं ले लगे उसके बाद से सिलसिला शुरू हुआ तो सिलसिला रुका ही नहीं बिल्कुल और यह रुकना भी नहीं चाहिए तो आज आपने मंच पर अभी प्रस्तूति कर लिए जी एक कर चुकी हूँ अभी बागी है किस प्रकार से जागरुक करने वाली आज अपने समाज को क्योंकि देखा जाता है कि समाज जागरुक हो रहा है लेकिन तितर भी तरह भी छितराया हुआ है तोड़ा साथ करूँगी अपने गाने के माध्यम से उनको एकत्रित करने के लिए वो एक समझ बनाने के लिए ताकि वो बहुत हमको अवच्छे से अपनाए बहुत मित्र जी महिलाओं को क्या कहना चाहेंगी क्योंकि मैसिज तो आपने दे दिया और आपने साफ तोर पे कह दिया कि देखें स्ट्रॉंग बनने के जरुत है जो तमाम कुरुतियां है उनसे बाहर निकलने के जरुत है लेकिन उनसे महिलाओं निकलेंगी कैसे क्योंकि समाज जो है आज भी कई सारी कुरुतियों को अपने साथ लेकर चलता है देखिए सबसे पहले ये जो कारण होता है महिलाओं का महिलाओं ही हमें कोई भी धरम में अपरिवर्तन कर सकती है हमारा तो एक महिलाओं को हमें जागरुट बनाना है पुरुषों को ये योगदान उन्हें देना पड़ेगा कि उनके साथ लगे तो एक यही मेरा मतलब संदेश है कि महिलाओं के सासत पुरुषों को भी जागरुट होना पड़ेगा क्योंकि उनका साथ ऐसा होता है कभी-कभी सास बहु का लड़ाई जगड़ा शुरू हो जाता है है ना तो उसमें आप पती साथ दे कर उनका योगदान दे सकते हैं कि मम्मी ये गलत है या पापा ये गलत है तो वो महिलाएं फिर इस तरह से आगे बढ़ सकते हैं तो जितनी भी समाज की महिलाओं को एक समान अधिकार दिये है बिल्कुल उनों ने कहा कि मुझे आप दलित के तौर पर मत देखिए आप बहुजन के तौर पर मत देखिए बलकि एक समाज सेवक के तौर पर देखिए जो हर तपके की महिला के लिए काम करता है जो हर तपके के दवे कुछले समाज के लिए काम करता है बहुत बहुत शुक् मारिया